हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं LAW GYAN चैनल। मैं हूं supriya mani shukla. हम आपसे अभी तक इस चैनल पर लॉ से संबंधित टॉपिक डिस्कस करते थे, लेकिन अब आगे से लॉ के साथ साथ जीएस से रिलेटेड टॉपिक भी डिस्कस किया करेंगे। अगर आप किसी भी judiciary एग्जाम, APO एग्जाम या किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां लॉ और जीएस आता है, तो आपके लिए ये चैनल अत्यधिक महत्वपूर्ण सामग्री आपको उपलब्ध कराएगा। इसके साथ ही हम आपको ये सूचना देना चाहते हैं कि LAW GYAN के पेड ग्रुप्स भी चलते हैं। bihar judiciary के लिए लॉ और जीएस का, बिहार APO के लिए लॉ और जीएस का, प्री और मेंस दोनों का पेड ग्रुप उपलब्ध है। अगर आप पेड ग्रुप में एडमिशन पाना चाहते हैं तो आप ये दिए हुए नंबर सत्तर सत्रह पच्चीस चवालीस पैंतालीस seven zero one seven two five triple four five पर व्हाट्सएप कीजिए। हम आपको पेड ग्रुप से संबंधित पूरी जानकारी दे देंगे। इस पेड ग्रुप में ऑडियो, वीडियो और अन्य माध्यमों से आपका पूरा सिलेबस कराया जाएगा। आइए अब आज का टॉपिक स्टार्ट। हेलो फ्रेंड्स, आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि अंग्रेज जब भारत में आए तो भारत में उन्होंने किस तरीके से अपनी पकड़ मजबूत की, किस तरीके से अपनी पकड़ बनाई, शुरुआती घटनाक्रम क्या रहा। और इसके साथ ही हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अंग्रेज जब आए थे उनके साथ साथ जो समकालीन शक्तियाँ थीं उन्होंने किस तरीके से अपना व्यापार प्रारंभ किया। इससे जो भी वन लाइनर क्वेश्चन या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे उनको हम इस वीडियो में देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, ब्रिटिश कंपनी को भारत में व्यापार करने का पहला अधिकार पत्र प्राप्त हुआ था लीवेंट कंपनी। किसको प्राप्त हुआ था पहला अधिकार पत्र? लीवेंट नाम से कंपनी थी, उसको प्राप्त हुआ था। अब क्वेश्चन ये बनता है कि अभी तक हमने पढ़ा था कि ब्रिटिश कंपनी जो भारत में पहला अधिकार पत्र लेकर आई थी उसका नाम था East India Company. तो ये लीवेंट कंपनी क्या है? जब स्थल मार्ग से व्यापार होता था तब स्थल मार्ग से व्यापार करने के लिए पहला जो अधिकार पत्र मिला था वो लीवेंट कंपनी को मिला था। और जब समुद्री मार्ग खोजा गया और समुद्री मार्ग से व्यापार करने के लिए अंग्रेज 1600 में आए, 31 दिसंबर 1599 को इनको अधिकार पत्र मिला और 1600 में ये आए यहाँ पर। और 1600 में इन्होंने व्यापार जब शुरू किया तब इसका नाम East India Company था जिसको अधिकार मिला था। और स्थल मार्ग से किसको अधिकार मिला हुआ था? लीवेंट कंपनी को मिला हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। East India Company को अधिकार पत्र प्रदान किया जाना, ब्रिटिश East India Company ने भारत में अपना पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया था? मतलब ब्रिटिश जो अधिकार पत्र लेके East India Company आई थी उसने अपना जो पहला कारखाना था वो कहाँ स्थापित किया था? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको इसका आंसर पता ही होना चाहिए कि अपना पहला कारखाना East India Company ने सूरत में स्थापित किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा व्यापार केंद्र स्थापित करने के सही क्रम क्या है? मतलब अंग्रेजों ने जो अपने व्यापार केंद्र स्थापित किया उसका सही क्रम क्या है? तो अंग्रेजों ने जो अपना व्यापार केंद्र स्थापित किया पहले सूरत में किया, फिर मद्रास में किया, फिर बॉम्बे में किया और फिर कलकत्ता में किया। और यही व्यापार केंद्र आगे चल के अंग्रेजों की जो भारत में इन्होंने अपनी शक्ति स्थापित की उसका प्रमुख केंद्र रहे हैं। खासकर मद्रास, बॉम्बे और कलकत्ता ये तीन प्रेसिडेंसी थी जहाँ से पूरा शासन गवर्न होता था।
ठीक है, तो अंग्रेजों द्वारा व्यापार केंद्र स्थापित करने का आपको चार नाम दे दिए जाएंगे और उनका सही क्रम व्यवस्थित करने के लिए पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई थी, है ना? तो आंसर हो गया कासिम बाजार। ठीक है, अब आपसे दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अंग्रेजों को किस सन में कासिम बाजार में फैक्ट्री स्थापित करने के लिए अनुमति दी गई थी, तो सोलह सौ इक्यावन में। किसने दी थी? मुगलों ने दी थी। ठीक है, तो इस तरीके से आप जब एक स्टेटमेंट तैयार करें तो उसके साथ जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उससे वो सब एक बार अपनी नज़र डालें ताकि आपका क्वेश्चन गलत ना हो। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या था? मतलब अंग्रेजों ने कलकत्ता में जो दुर्ग बनाया था उसका नाम क्या था? उसका नाम था फोर्ट विलियम। ठीक है, अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि फोर्ट विलियम कहाँ है, तो कलकत्ता में। किसने बनाया था? अंग्रेजों ने बनाया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सेंट फ्रांसिस जेवियर के पार्थिव अवशेष किस स्थान पर रखे गए थे? तो सेंट फ्रांसिस जेवियर के पार्थिव अवशेष basilica of Bom Jesus Bela Goa में स्थान है। यहाँ पर गोवा होगा, गोवा में स्थान है बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस, वहां पर रखे गए थे इनके सेंट फ्रांसिस जेवियर के पार्थिव अवशेष। अगला क्वेश्चन है, सप्तवर्षीय युद्ध में कौन से दो देश शामिल थे? तो सप्तवर्षीय युद्ध जो था वो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच हुआ था और इसका विस्तार भारत तक हुआ था। जब हम एंग्लो फ्रेंच वॉर पढ़ेंगे तब हम उसमें देखेंगे कि कहाँ पर सप्तवर्षीय युद्ध कब से कब तक हुआ और भारत में उसका विस्तार क्या था। ठीक है, तो सप्तवर्षीय युद्ध से संबंधित देश कौन से हैं? इंग्लैंड और फ्रांस। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश ने पंजाब को किस सन में अपने राज्य में मिलाया था? मतलब इंग्लैंड ने पंजाब को अपने राज्य में किस सन में मिलाया? तो जो बाद में मिलाए गए हैं पंजाब और ऐसे ही जो प्रदेश थे उन प्रदेशों में था पंजाब, जहां पर इंग्लैंड ने बहुत बाद में बहुत संघर्ष के बाद कब्जा कर पाया। तो अठारह सौ नवासी में इंग्लैंड ने पंजाब को अपने राज्य में मिलाया था। ठीक है, कलकत्ता का संस्थापक कौन था? आंसर क्वेश्चन ये बहुत बार पूछा जाता है, इसका आंसर याद कर लीजिए, जॉब चौड़नाक। अब आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि अब कलकत्ता के संस्थापक से एक रिलेटेड क्वेश्चन है कि दिल्ली का जो आर्किटेक्ट था वो कौन था, दिल्ली का जो वास्तुशास्त्रकारी था वो कौन था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों में सहायक संधि करने का मुख्य उद्देश्य था। मतलब जो सहायक संधि का कॉन्सेप्ट था उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्य उद्देश्य क्या था? अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना, अंग्रेजों की जो प्रभुसत्ता है उसको स्थापित करना, उनकी क्षेत्र का विस्तार करना। सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली का कॉन्सेप्ट था मुख्य रूप से। इंग्लैंड के जेम्स प्रथम के राजदूत सर थॉमस रो किस वर्ष भारत आए? तो उन्नीस सोलह सौ इक्यावन में जेम्स प्रथम के राजदूत सर थॉमस रो भारत आए। अब दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले इंग्लैंड का कौन सा राजदूत भारत आया? तो उनका नाम क्या है? सर थॉमस रो। ठीक है, कब आए? सोलह सौ पंद्रह में आए। ठीक है, और किसके राजदूत थे उस समय इंग्लैंड में राजा कौन था? तो उस समय इंग्लैंड में राजा थे जेम्स प्रथम।
अगला क्वेश्चन है, जिस अंग्रेज को जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया उसका क्या नाम था? तो जिस अंग्रेज को जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया उनका नाम था विलियम हॉकिंस। ठीक है, विलियम हॉकिंस। अगला क्वेश्चन है, जिस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया, तो किस मुगल सम्राट के काल में ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में कारखाना स्थापित किया? जहांगीर के शासनकाल में। जहांगीर के शासनकाल में इन्होंने कारखाना स्थापित किया। अगला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी को किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? ईस्ट इंडिया कंपनी के किस गवर्नर जनरल को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? Sir John Child. Sir John Child को भारत से निष्कासित किया गया था और ये निष्कासन का आदेश किसने दिया था? ये निष्कासन का आदेश औरंगजेब ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की थी। कब की थी? 1623 ईस्वी में। कहाँ की थी? सूरत में। ठीक है, और ये पहली फैक्ट्री थी अंग्रेजों की। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी, तो अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की थी, जो जिसका निर्माण सोलह सौ तेरह ईस्वी में कंप्लीट हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जिस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों का स्वाली के स्थान पर हराया था उसका नाम क्या था? जिस अंग्रेज अधिकारियों ने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था, स्वाली के बारे में हराया था, उसका नाम था थॉमस बेस्ट। अगला क्वेश्चन है, जिसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जाता है, तो स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जाता है रॉबर्ट क्लाइव को। रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय यात्रियों का क्रम, मतलब यूरोपीय जो यात्री भारत में आए उनका क्रम क्या था? तो उनका क्रम था सबसे पहले पुर्तगाली आए, पुर्तगाली के बाद डच आए, डच के बाद अंग्रेज आए, अंग्रेज के बाद डेनमार्की आए और डेनमार्की के बाद फ्रांसीसी आए। ठीक है, तो यूरोपीय यात्रियों का जो क्रम था वो इसी तरह था, पुर्तगाली, डच, अंग्रेजी, डेनमार्की और फ्रांसीसी। अगला क्वेश्चन है, यूरोपियों को सर्वोत्तम आहार सूरा और अफीम प्राप्त होता था, कहाँ से प्राप्त होता था? बिहार से। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री जिसकी अनुमति से स्थापित की थी, तो अंग्रेजों को उनकी पहली फैक्ट्री स्थापित करने के लिए जहांगीर ने अनुमति दी थी। किसने अनुमति दी थी? जहांगीर ने। अगला क्वेश्चन है, मद्रास में अंग्रेजों द्वारा स्थापित किले का नाम है, तो मद्रास में अंग्रेजों द्वारा स्थापित किले का नाम है फोर्ट सेंट जॉर्ज किला, फोर्ट सेंट जॉर्ज। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों को मुंबई प्राप्त हुआ था, तो अंग्रेजों को दहेज में मुंबई पुर्तगालियों से प्राप्त हुआ था। वैवाहिक भेंट के रूप में यह माना गया कि वैवाहिक भेंट के रूप में पुर्तगालियों ने अंग्रेजों को मुंबई दे दिया था। और फिर अंग्रेज के जो सम्राट थे जिनको मुंबई मिला था दहेज में, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को इसको किराए पर दे दिया था, वार्षिक किराए पर। अगला क्वेश्चन है, फर्रुखसियर के घातक रोग का उपचार किसने किया था? डॉक्टर विलियम हैमिल्टन। फर्रुखसियर के घातक रोग का उपचार किया था डॉक्टर विलियम हैमिल्टन ने। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारतीय राजाओं का अंतिम प्रमुख राज्य क्षेत्र अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ था। तो ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार डलहौजी के समय हुआ था। अगला क्वेश्चन है, कौन मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था? तो मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था मुर्शिद कुली खान। अगला क्वेश्चन है, किसने बंगाल की राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की? तो बंगाल से मुर्शिदाबाद राजधानी स्थापित करने का काम किसने किया था? सॉरी, ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की थी मुर्शिद कुली खान ने। अगला क्वेश्चन है, बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति आरंभ की। बंगाल में राजस्व कृषि की पद्धति आरंभ की मुर्शिद कुली खान ने। मुर्शिद कुली खान ने। अगला क्वेश्चन है, जिसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की? मीर कासिम। जिसने अपनी राजधानी मुंगेराबाद से सॉरी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की, उसका नाम है मीर कासिम। अगला क्वेश्चन है, अठारहवें शतक में भारत से लड़े गए युद्धों का सही कार्यक्रम है। अठारहवें दशक में भारत से लड़े गए युद्धों का सही कार्यक्रम है अंबर, प्लासी, वांडीवास, बक्सर का युद्ध। अंबर, प्लासी, वांडीवास, बक्सर का युद्ध। अगला क्वेश्चन है, काल कोठरी की घटना जो कि सिराजुद्दौला के समय घटित हुई थी का वर्णन किसके द्वारा किया गया है? तो काल कोठरी की घटना का वर्णन हॉलवेल द्वारा किया गया है, है ना। काल कोठरी की घटना का वर्णन हॉलवेल द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध में किस किसने युद्ध में शामिल ना होकर सिराजुद्दौला से विश्वासघात किया था? मीर जाफर ने युद्ध में शामिल ना होकर सिराजुद्दौला से विश्वासघात किया था। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के किस नवाब ने तोप के गोले को बारूद के निर्माण का कारखाना मुंगेर में स्थापित किया? मीर कासिम ने तोप के गोले और बारूद का कारखाना बंगा तोप के गोले और बारूद का कारखाना मुंगेर में स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने किसके साथ मिलकर षड्यंत्र रचा? तो ये षड्यंत्र मीर जाफर ने अंग्रेजों के साथ मिलकर रचा और जिसमें मराठा भी सहमत थे और साथ ही अंग्रेजों के रॉबर्ट क्लाइव भी इसमें है। अगला क्वेश्चन है, वह युद्ध जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया, प्लासी का युद्ध है। सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा परास्त हुआ था प्लासी के युद्ध में। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक सर रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है। अगला, किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जाता है? रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध मैदान कहाँ स्थित है? तो प्लासी के युद्ध का मैदान पश्चिम बंगाल में स्थित है। अब ये हो गया पहला पार्ट। इसके बाद जो आगे के युद्ध से संबंधित क्वेश्चन है, वो प्रमुख प्रमुख जो युद्ध से संबंधित क्वेश्चन है, हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपको कैसा लग रहा है ये वीडियो कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा लोग देखें और मेरा उत्साहवर्धन हो और मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपके लिए डाल सकूँ। अगर इसी तरह बढ़ते रहे तो बहुत जल्दी हम लोग एक अच्छी तैयारी के स्तर पर पहुँच जाएंगे। Thank you. इसी तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट जो वीडियो हो उनका नोटिफिकेशन आपको।